ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, और एक क्वेश्चन है हम लोग के पास क्या है, if the point X Y is equidistant from the three points this means five zero, zero five and three four, then show that x equals to zero and y equals to zero. अभी क्या बोला गया है, थोड़ा देर पहले हम लोगों ने एक क्वेश्चन किया है जहाँ पे मतलब एक पॉइंट है जो कि इक्विडिस्टेंट है दो पॉइंट से, राइट। अभी इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, द पॉइंट दिस मीन्स ये जो पॉइंट है पी पकड़ लेता हूँ इसको, पी मैंने पकड़ लिया पी एक्स वाई कॉमा वाई को, is equidistant from the three points this this and this. तो इसको मैंने ए पकड़ लिया, इसको बी पकड़ लिया, इसको सी पकड़ लिया, राइट। तो let the points P X comma Y, A, A, A हो गया, इसको बी पकड़ लिया, इसको सी पकड़ लिया, right. Now according to question, question के हिसाब से हम लोग क्या बोला गया है, ये जो पॉइंट है तीनों पॉइंट से इक्विडिस्टेंट पे है, राइट। तो इक्विडिस्टेंट का मतलब क्या हो गया, इक्विडिस्टेंट का मतलब हो गया P A equals to P B equals to P C होगा, राइट। तीनों का वैल्यू मतलब क्या होगा, सेम होगा। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग पी ए निकालता है, तो डिस्टेंस फॉर्मूला लगा के पी ए क्या होगा, five minus x whole square by x minus five whole square, आप कुछ भी बोलो, प्लस क्या हो जाएगा y minus zero whole square, right. तो equals to P B equals to P C कर लिया हम लोगों ने, ठीक है ना, P equals to P B equals to P C. तो इसको थोड़ा सा हम लोग मॉडिफाई कर रहा है, equals to root over, root over x minus five whole square, तो वाई माइनस जीरो का मतलब क्या होगा, वाई, तो वाई स्क्वायर लिख लिया हूँ। तो इसमें एक्स माइनस जीरो का मतलब क्या होगा, एक्स, तो एक्स स्क्वायर होगा, plus y minus five whole square equals to this, right. Last में क्या था हम लोग पी सी, पी ये पी था और एक सी था, राइट। तो पी सी क्या होगा, x minus three whole square plus y minus four whole square, ठीक है। तो अभी इसको हम लोगों ने इस तरीके से लिख लिया, तो ये तो सेम रहा। अभी पहला हम लोग क्या करेंगे, पहला देखो हम लोग को प्रूफ क्या करना है, x equals to zero and y equals to zero, right. तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोगों ने क्या किया, पहला दो कंपोनेंट को लिया, इसको लिया एंड साथ में इसको लिया, ठीक है। Taking the first two components, तो क्या हो रहा है, x minus five whole square plus y square means root over this is equals to root over x square plus y minus five whole square. तो इसको कैसे सॉल्व करना है आप लोगों को अभी मालूम है, बिकॉज इस टाइप का क्वेश्चन जब भी आएगा दोनों साइड पे रूट होने से हम लोग को क्या करना पड़ता है, स्क्वायरिंग बोथ साइड्स करना पड़ता है। मैंने यहाँ पे मेंशन नहीं करना है, आप लोग को मेंशन कर देना है, ठीक है। तो स्क्वायरिंग बोथ साइड्स करने के बाद क्या होगा, रूट चला जाएगा, ठीक है। रूट चला गया, चलने के बाद फिर क्या करना है हम लोग को, इसको तोड़ देना है। तोड़ने के बाद क्या होगा, x minus five whole square है तो x square minus ten x plus twenty five, मतलब a minus b whole square का फॉर्मूला लगा दिया हम लोगों ने, प्लस वाई स्क्वायर है equals to x square plus इसको ए माइनस बी का होल स्क्वायर लगा दो तो क्या होगा, y square minus two into y into five that is your ten y plus twenty five, right. तो एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर के साथ कट गया, या फिर वाई स्क्वायर वाई स्क्वायर के साथ कट गया, तो क्या बचा, माइनस टेन एक्स बचा इस साइड से, और इधर से क्या बचा, माइनस टेन वाई, राइट। तो minus ten minus ten cancel होने के बाद क्या बचेगा, एक्स इक्वल्स टू वाई। तो अभी तक हम लोग को क्या मिल रहा है, एक्स एंड वाई का वैल्यू क्या है, सेम है, राइट। देखो अभी नेक्स्ट क्या करेंगे हम लोग, अभी मीन्स क्या करेंगे, लास्ट टू कंपोनेंट मतलब सेकंड कंपोनेंट थर्ड कंपोनेंट को लेंगे, ठीक है। इसका पहले हम लोगों ने पहला दो कंपोनेंट को लिया था, अभी हम लोग लास्ट टू कंपोनेंट को लेंगे, ठीक है। तो रूट ओवर क्या हो रहा है, x square plus y minus five whole square equals to x minus three whole square plus y minus four whole square, ठीक है। तो फिर से हम लोग स्क्वायरिंग बोथ साइड्स करेंगे, तो x square plus y minus five whole square equals to x minus three whole square plus y minus four whole square, ठीक है ना।
इसको फिर से हम लोग तोड़ देंगे। तोड़ने के बाद क्या होगा? X square plus y minus five whole square को तोड़ने से क्या होगा? Y square minus ten y plus twenty five equals to इसको फिर x minus three whole square का फॉर्मूला तोड़ दिया तो x square minus six x plus nine इसको y minus four whole square फिर से तोड़ दिया तो y square minus eight y plus sixteen right तो x square y square x square y square के साथ कैंसिल हो गया। यहाँ पे देखो ट्वेंटी फाइव हो रहा है, यहाँ पे नाइन सिक्सटीन प्लस नाइन कितना हो रहा है? ट्वेंटी फाइव और इस तरफ़ में लेफ़्ट हैंड साइड पे ट्वेंटी फाइव है तो कैंसिल हो गया। तो अल्टीमेटली क्या बचा? माइनस टेन वाई बचा इक्वल्स टू यहाँ से क्या बच रहा है? Minus six x minus eight y right minus six x minus eight y लिख लिया। अभी minus ten y equals to x since x equals to y हम लोग को थोड़ा देर पहले क्या मिला है? एक्स और वाई सेम है। तो एक्स के जगह पे हम लोग वाई लिख सकता है तो एक्स के जगह पे वाई लिख दिया राइट तो माइनस सिक्स वाई हो गया माइनस एट वाई तो यहाँ पे पहले से था। तो माइनस टेन वाई है, ये minus six y minus eight y को उस तरफ़ भेज देने से क्या होगा? सिक्स माइनस एट कितना होता है? माइनस फोर्टीन तो उस तरफ़ भेजने से प्लस फोर्टीन वाई हो जाएगा इक्वल्स टू ज़ीरो हो जाएगा। अभी minus ten y and fourteen y में कितना होगा? फोर वाई तो four y equals to zero तो उससे क्या मिल जाएगा मुझे? वाई इक्वल्स टू ज़ीरो लेकिन थोड़ा देर पहले हम लोग क्या मिला था? एक्स एंड वाई क्या है? बराबर है। तो वाई अगर ज़ीरो होता है तो एक्स भी कितना होगा? ज़ीरो होगा। Therefore x is equals to y equals to zero all right okay और एक क्वेश्चन हम लोग लेता है। Under what condition the point xy is equidistant from the two points this and this? तो एक पॉइंट ये है और एक ये पॉइंट है। तो इक्विडिस्टेंट का मतलब क्या है? इक्वल डिस्टेंस इक्वल डिस्टेंस जब भी बोलेंगे तो ये कंडीशन हम लोग को यूज़ करना ही है, ठीक है? तो पहले हम लोगों ने इसको पी पकड़ लिया, इसको ए पकड़ लिया, इसको बी पकड़ लिया। तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन क्या है? P A equals to P B तो P A equals to P B तो फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आप फिर से डिस्टेंस फॉर्मूला लगाओ दोनों साइड पे। P A equals to P B तो डिस्टेंस फॉर्मूला लगा दिया। फिर स्क्वायरिंग बोथ साइड हम लोगों ने किया स्क्वायरिंग बोथ साइड्स किया है, ठीक है? फिर इसको तोड़ना है हम लोग को एज यूजुअल जैसे हम लोगों ने करते आए हैं तो इसको तोड़ने के बाद क्या होगा? X square plus six x plus nine y minus two whole square को तोड़ दिया तो क्या होगा? Y square minus four y plus four equals to इसको तोड़ दिया तो x square plus eight x plus sixteen plus y square इसको तोड़ने के बाद क्या आएगा? Y square minus two y plus one तो दोनों साइड से एक्स स्क्वायर से कट गया तो इस साइड से वाई स्क्वायर उस साइड से वाई स्क्वायर कट गया तो अल्टीमेटली क्या बचा यहाँ से? सिक्स एक्स बचा माइनस फोर वाई बचा एंड नाइन प्लस फोर कितना हो रहा है? थर्टीन इक्वल्स टू इधर से क्या बचा? एट एक्स तो एट एक्स लिख दिया। माइनस टू वाई बचा तो माइनस टू वाई लिख दिया। Sixteen plus one is seventeen ठीक है? तो अभी सब हम लोग टर्म्स को इस तरफ़ लेके आ जाएँगे। तो तो इस सिक्स एक्स को पकड़ उस तरफ़ लेके जाता है, बात एक ही होगा। Eight x minus six x ठीक है? माइनस टू वाई है माइनस फोर वाई को उस तरफ़ लेके जाने से क्या होगा? प्लस फोर वाई या ऑलरेडी सेवनटीन है, या थर्टीन को उस तरफ़ लेके जाने से क्या होगा? Minus thirteen equals to zero ठीक है? तो eight x minus six x कितना हो जाएगा? Two x minus two y या फोर वाई में कितना होगा? Two y right and seventeen minus thirteen कितना हो जाएगा? फोर इक्वल्स टू ज़ीरो अगर हम टू कॉमन ले लेता है, इस सब में टू कॉमन है तो टू कॉमन लेने के बाद क्या बचेगा? X plus y plus two equals to zero तो ये ये टू जो है ज़ीरो का नीचे चला जाएगा तो ज़ीरो हो जाएगा। तो अल्टीमेटली क्या बचा? X plus y plus two equals to zero which is the required condition ठीक है ना? तो ये इस टाइप का क्वेश्चन हम लोग का एक कंडीशन मिलेगा, ठीक है? Is it clear I hope it is clear to you.